हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics gyaan mukesh nayak यूट्यूब चैनल पर। हम लोग आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चालू है। सभी को पता है dinesh sir, mukesh sir और sovind sir काम कर रहे हैं इसके ऊपर। ये क्वेश्चंस आपको बहुत ज्यादा, ये क्वेश्चन भले यहाँ दो मार्क के लिए आया हो, लेकिन ये क्वेश्चन तीन मार्क के लिए भी आता है। और दूसरी बात, हम लोग पहले कुछ सिनेरियो तैयार करेंगे, ऐसे कुछ जो कि लाइव दिखाने की कोशिश करने वाले बच्चों, लेकिन इस सवाल में ज्यादा कुछ नहीं था, इसलिए डायरेक्ट क्वेश्चंस पढ़ा रहा हूं आपके सामने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल के आप लिख भी सकते हो, ठीक है। तो derive the expression for kinetic energy body rotating with uniform angular speed. इसमें टाइम पास भी नहीं होगा, डायरेक्ट डायरेक्ट बातें होने वाली है। ये क्वेश्चन 2022 में आया था दो मार्क के लिए, लेकिन ये क्वेश्चन पूरा की पूरा तीन मार्क के लिए भी आता है। गॉट इट बच्चों, बहुत इजी सिंपल सा क्वेश्चन है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कुछ फेकोलॉजी होती है वो भी लिखने आनी चाहिए। क्या बात कर रहे हो सर, फेकोलॉजी होती है? हाँ जी, मैं बताऊंगा आपको। चलो बच्चों, सबसे पहले आपको जैसे बॉडी लेना है ले सकते हो, जैसे कि यहां पे लिया है ऐसे, ठीक है। इसमें से सेंटर ऑफ मास से एक्सिस पास करोगे और इस बॉडी के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे नन्हे से मुन्ने से पार्टिकल हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक मास ले लिया मैंने, इसको एम वन बोलूं बच्चों, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेना है यहाँ से, और उस डिस्टेंस को आर वन बोलूंगा मैं, और इसकी जो velocity बच्चों वी वन बोलूंगा। कोई टेंशन तो नहीं है। दूसरा एक मास ले लिया सर, दूसरा मास यहाँ कहीं पे है, चलिए इसको एम टू बोलो, और ये यहाँ पे है, और इसकी velocity we to है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस are to है। ओके, एक मास कहीं यहाँ पे मिला, ठीक है, इसकी velocity nth numbers of particle है, इसलिए m n, distance r n. और ये जो गोल रोटेट कर रहा है उसको angular velocity कहते हैं, और angular velocity एक्सियल वेक्टर है बच्चों। एंगुलर जितने भी टर्म्स है, theta, angular displacement, angular velocity, समझ रहे हो आप, ये सब कुछ कांस्टेंट है, ध्यान रखनी। ओके, क्या बच्चों इसमें बहुत सारा लिखने की जरूरत है? तो मैं आपको बता देता हूं, फेकोलॉजी अच्छी होनी चाहिए। एक फेकोलॉजी क्या वर्ड है बताता हूं। देखो आपको क्या लिखना है, सबसे पहले mass of body M and small mass of particle m1, m2, dash dash mn and situated distance, axis of rotation and mass of particle, perpendicular distance r1, r2, r3, dash dash rn and linear velocity of particle v1, v2, v3, dash dash vn। क्या ये बहुत हार्ड है? बिल्कुल नहीं है। And constant angular velocity is omega. हो गया बच्चों, आप लिखेंगे रिलेशन बिटवीन, रिलेशन बिटवीन, देखो कैसे लिखेंगे, मैं शॉर्टकट भी बताऊंगा। रिलेशन बिटवीन linear velocity कैसे लिखेंगे बेटा, linear velocity and angular velocity लिख सकते हो ऐसा, कोई ज्यादा टफ नहीं है। V is equal to R omega, ये रिलेशन है, जिनको पता नहीं है थोड़ा सा मालूम करना बहुत जरूरी है, नहीं है तो याद करें, ठीक है। Next, kinetic energy, kinetic energy of अ पार्टिकल, एक पार्टिकल के ऑफ अ पार्टिकल। तो काइनेटिक एनर्जी लिख सकते हैं बच्चों हम लोग, काइनेटिक एनर्जी लिखना है तो यहाँ पे kinetic energy half M V square, V की वैल्यू मुझे पता है बच्चों, यस, तो kinetic energy is equal to one by two M one, V की वैल्यू क्या बेटा, आर ओमेगा, तो आर का स्क्वायर और ओमेगा का, फर्स्ट है तो फर्स्ट लिख सकते हैं, लिखने की जरूरत नहीं फिलहाल में। ओके, बात समझ में आ रही है बच्चों, ये ओमेगा स्क्वायर है, ये ओमेगा स्क्वायर समझ में आ रहा है। देखो M as it is, V का formula क्या है, आर ओमेगा, तो आर का स्क्वायर ओमेगा का स्क्वायर, राइट है। अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे बच्चों kinetic energy of first particle. देखो यहाँ पे kinetic energy of first particle, first particle है काइनेटिक एनर्जी का, तो इसको कैसे लिखेंगे बच्चों, ई वन, ई वन मतलब काइनेटिक एनर्जी का सिंबल है, half M one R one square omega square, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट लिखेंगे kinetic energy of second particle, अगर हमारे पास सेकंड पार्टिकल हो तो, राइट है बच्चों, तो इसको ई टू लिखेंगे, half M two R two square omega square. बात समझ में आ रही बच्चों? ऐसे करते करते अगर nth पार्टिकल आपके पास हो तो कैसे लिखोगे, आप समझ रहे होंगे, शायद मैं इसको कट कर सकता हूं अभी क्योंकि ये डायग्राम ऑलरेडी यहाँ पे प्रेजेंट है। आप मेरी भी डायग्राम निकाल सकते हो, इसमें कोई डायग्राम का कोई टेंशन ज्यादा लेने की जरूरत नहीं है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, चलिए, है ना। अभी क्या लिखोगे, डैश डैश करना है ऐसे, डैश डैश क्यों करना है पता है ना, क्योंकि एन तक जाना है मुझे। काइनेटिक एनर्जी ऑफ nth पार्टिकल, ऐसे पार्टिकल कितने हैं, nth पार्टिकल है, तो कैसे लिखोगे, ई एन, राइट है बच्चों। यहां पे half M N R N square omega square, right है बच्चों। अब क्या लिखोगे, काइनेटिक एनर्जी ऑफ, है ना, kinetic energy of a body, मतलब पूरे बॉडी के लिए निकल रही, तो कैसे लिखोगे, E is equal to E one, है ना, total kinetic energy of body, ऐसे निकालना चाहिए था, है ना। लिख दूं यहाँ टोटल काइनेटिक एनर्जी ऑफ, चलो E one plus E two plus dash dash E N. समझ में आ रहा है बच्चों? चलिए क्या आगे बढ़ सकते हैं हम लोग, यहां लिख रहा हूं मैं अभी, ओके। अभी ई वन क्या है बच्चों हमारे पास, ई वन क्या है सबको पता है, ई वन है बेटा one by two M N, sorry M one, E one की वैल्यू डाल रहा हूं मैं अभी, तो एम वन बोलना पड़ेगा, M one R one square omega square, यहाँ पे one by two M two R two square omega square, ठीक है बच्चों, dash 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 one by two M N R N square omega square, right है। क्या कॉमन निकाल सकते हैं बच्चों? हाफ कॉमन निकाल दूं सर, चलेगा। इस ब्रैकेट में ओमेगा भी बाहर निकाल रहा हूं, ध्यान देना। M one R one square, M two R two square, dash dash dash, M N R N square और ये ओमेगा स्क्वायर, राइट है बच्चों। ये समझ में आ रहा है? लेकिन कितने लोगों को पता है इस ब्रैकेट का मतलब क्या है? पता है? M one R one square, M two R two square, dash dash dash, M N R N square. इसका मतलब है बेटा हम लोग समेशन में रख सकते हैं, जब भी ऐड हो तो summation symbol, I is equal to one, मतलब वन नंबर पार्टिकल से स्टार्ट करेंगे, कहां तक? एन तक। और यहां लिखता हूं मैं M I R I square. Sir इसका मतलब, इसका मतलब आई मतलब इंटीजर नंबर वन से स्टार्ट होगा, समझे? और इसी को हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोला है, मास इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो डालता हूं बच्चों E is equal to one by two, इसको कहेंगे आई और ये ओमेगा स्क्वायर। बच्चों ये जो एनर्जी है ये kinetic energy of rotating body, क्या बोलेंगे हम लोग? Kinetic energy of rotating body की काइनेटिक एनर्जी होगी one by two I omega square. क्या आपको समझ में आ रहा है मेरे बच्चे? ओके, समझ में आ रहा है? सिंपल सिंपल बात है, ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं। क्या ये क्या है बच्चों? फर्स्ट पार्टिकल, सेकंड, थर्ड, क्या लिखना है? वही लिखना है बस। एन तो एन लिखेंगे बस। टोटल किया, टोटल करने के बाद क्या किया बच्चों, हमने देखा कि भाई कॉमन क्या निकल सकता है। ब्रैकेट में इसमें जो लिखा M one R one square plus M two R two square, moment of inertia का formula है, तो one by two I omega square. तो ये बहुत सिंपल सी चीज है बच्चों, मुझे लगता है कि सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, तीन मार्क के लिए आ सकता है। इसके अलावा शॉर्टकट बता दो बच्चों। देखो कई बच्चे बोलेंगे सर शॉर्टकट बताओ, आपने वादा किया था। formula काइनेटिक एनर्जी का है हाफ एम वी स्क्वायर बेटा, ठीक है। वी का formula क्या है बेटा? आर ओमेगा। पुट अप करो, देखो E is equal to one by two M, देखो ये R square omega square, right है मेरे बच्चे। देखना भाई half M V square kinetic energy का formula, वी का रिलेशन ओमेगा के साथ, क्योंकि वो रोटेट कर रहा है, स्ट्रेट होता तो वी रखता, लेकिन ये गोल रोटेट हो रहा है तो ओमेगा लिखते, ओमेगा मतलब angular velocity होती है। तो बच्चों इसी को मैं लिख सकता हूं वन बाई टू। सबको पता है एम आर स्क्वायर ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया का formula है, अरे ओमेगा स्क्वायर हो गया कि नहीं भाई, डेरिवेशन खत्म। अब बस इसको क्या करेंगे, इसको लिख सकते हैं फर्स्ट पार्टिकल, फर्स्ट पार्टिकल, राइट है बच्चों। इसी को लिखेंगे बाद में सेकंड पार्टिकल, लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे आप लोग? बात समझ में आ रही है ना बेटा?
और बाद में nth particle, बस इस स्टेप को लिखना है, बाद में टोटल करोगे, मतलब कितना इजी है आप समझ सकते हो। और दूसरी बात बता दूं, कभी-कभी एनालॉग क्वांटिटी से भी हम लोग ये formula ला सकते हैं, ला सकते हैं कि नहीं बच्चों? देखो आप सभी को पता होगा कि यस के जगह पे थीटा लिखते हैं, linear displacement angular, linear velocity का we, angular का omega, linear acceleration angular acceleration alpha, mass के जगह पे आई, फोर्स के जगह पे सबको पता होगा कि torque इस्तेमाल किया जाता है, पता है ना बच्चों? तो हाफ एम वी स्क्वायर, देखो हाफ लिखा है, एम के जगह पे आई और वी के जगह पे बच्चों ओमेगा। ये लीनियर के टर्म है या एंगुलर के टर्म है, समझ में आ रहा है बच्चों? कभी-कभी इसी फॉर्मूले को कभी-कभी आगे बढ़ा देते हैं, तो पता होना चाहिए बच्चों ओमेगा, और ओमेगा के फार्मूले हमारे पास टू पाई अपॉन टी, दूसरा एक है बच्चों टू पाई एन, शायद सबको समझाऊंगा ये। तो ई ये देखते हैं हाफ आई, देखो यहां पे मैं लिख सकता हूं four pi square T square लिख सकता हूं बच्चों, फिर टू टू कैंसिल करके कर सकते कैलकुलेशन। आपको कभी न्यूमेरिकल आता है तो पता होना चाहिए, एक तो डेरिवेशन या न्यूमेरिकल आता है। यदि ऐसा ना आ जाए तो आई यहां पे four pi square N square ये भी लिख सकते बच्चों। तो पता होना चाहिए कि कैसे कैसे किए जा सकते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी देते कभी कभी M R square by two, ये कहां से आया बच्चों? ये डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंट्रल से एक्सिस पास हुआ तो पता हो ये थोड़ा सा, इसके लिए ज्ञान भी जरूरी है। लेकिन डेरिवेशन कहां तक है मेरे बच्चे? ये डेरिवेशन यहां तक, यहीं तक करना है हम लोगों को। तो उम्मीद कर रहे हैं कि तीन मार्क सबको फिक्स हो जाए। बच्चों ये थ्योरी लिखने के बहुत नंबर होते हैं क्या? नहीं, ओनली आधा मार्क है। तो ज्यादा दिमाग को तान देंगे क्या? नहीं देंगे मेरे बच्चे, यहां पे आधा ही मार्क है बच्चों। तो आप लोगों को मार्क स्कीम भी बता देता हूं, जो आपने फाइकोलॉजी लिखा उसका आधा मार्क है बच्चों, फिर इसका आधा मार्क है आपके लिए, ठीक है। हमारा एक्सप्लेनेशन के लिए आधा मार्क यहां पे लिख देता हूं, हो गया बेटा। आप लोग ये जो सब लिख रहे हैं यहां तक का आधा मार्क, ये जो टोटल कर रहे हो बच्चों, ठीक है ना, उसके लिए देखो दोबारा ये एक मार्क हो गया, इसका आधा डेढ़ हो गया बच्चों, ठीक है, ओके, बात समझ में आ रही है। आप लोग जो एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये जो लिख ली, इसके लिए आधा मार्क, और ये formula लिखने के बाद आधा मार्क होगा, ओके, मतलब उम्मीद कर रहे हैं ये डेढ़ मार्क होगा बच्चों आपका। अरे सॉरी एक मिनट, देखो ये एक, ये डेढ़ मार्क है, और यहां पे जो आप ये लिख रहे हो इसका आधा मार्क, ठीक है, आधा मार्क, और इसको आधा मार्क होगा बेटा ये और डायग्राम मिलके, तो टोटल तीन मार्क के लिए क्वेश्चन होगा। दोबारा बोलता है एक्सप्लेनेशन और डायग्राम का आधा मार्क, कभी-कभी एक्सप्लेनेशन को आधा और डायग्राम को आधा नंबर देते। ये जो स्कीम ऑफ मार्किंग आती है उसमें बताया जाता है हम लोगों को किसको इसको देना है, तो आधा मार्क डायग्राम का, आधा मार्क एक्सप्लेनेशन को दे सकते हो, ठीक है, आधा मार्क। तो ये जो एक्सप्लेनेशन है इसी के हिसाब से लिखोगे तो आपके तीन मार्क फिक्स हो जाएंगे। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करो, शेयर करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।